अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं Zuhaib Ramzan Bhatti और आज मैं हाजिर हुआ हूँ एक Technical Review लेके आपकी खिदमत में। ये Technical Review है film the legend of Maula Jatt के बारे में। आप सब दोस्तों ने इस फिल्म के बारे में बहुत सारा सुना होगा, बहुत सारे इसके चर्चे हो रहे हैं और ये बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी मैं कोई लगी लपटी कहे हुए ये कह सकता हूँ कि ये एक पाकिस्तान की ब्लॉकबस्टर मूवी है, एक ट्रेंड सेटर मूवी है जो नए ट्रेंड सेट कर रही है और नए ट्रेंड सेट करेगी। और इसमें भी कोई बईद नहीं कि ये फिल्म जो है वो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बजट कैप्चर करने वाली मूवी होगी। मैंने ख़ुद भी देखा है जाके सिनेमाज में और इस नतीजे पे पहुंचा हूं और ये मैंने ख़ुद अपनी आंखों से देखा है कि बहुत सारी ऑडियंस इसको देखने के लिए आ रही है और ये बिलाशुबा एक ऑडियंस ग्रैबिंग मूवी है जिसने अभी अपने दो तीन दिन की रिलीज़ के बाद ही बहुत सारी ऑडियंस को ग्रैब किया है। फिल्म के टिकट्स हाई होने के बावजूद ये फिल्म बहुत सारी ऑडियंस को कैप्चर कर रही है और लोग धड़ाधड़ इसको देखने आ रहे हैं, लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं, लोग इसके ऊपर बात कर रहे हैं, लोग इस मूवी को देखने के लिए आगे, वो कहते हैं ना वो वर्ड ऑफ माउथ, तो लोग इसको देखने के लिए लोग दोस्तों से कह रहे हैं, फैमिलीज़ इसको देख रही हैं और बिलाशुबा ये एक पाकिस्तान की बेहतरीन ट्रेंड सेटर मूवी होने जा रही है और हो रही है और है भी। लेकिन आज हम बात करेंगे इसके Technical Review के ऊपर। मैं इस मूवी का एक Technical Review आपके सामने पेश करूंगा और being a media person, being a production person, मैं समझता हूं कि ये जो Technical Review होगा, ये Technical Review फिर इन फिल्म मेकर्स के लिए भी बहुत अच्छा होगा। आ, वो अपने आने वाले वेंचर्स में, अपने आने वाले एडवेंचर्स में, अपने प्रोजेक्ट्स में इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे। ऑलरेडी उन्होंने बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखा है, इसीलिए एक ब्लॉकबस्टर मूवी है। लेकिन बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें हैं जिनको वो इग्नोर कर गए, पता नहीं क्यों। तो सबसे पहले तो मैं इन चीज़ों को डिस्कस करूँगा जो फिल्म में अच्छी हैं, अच्छी चीज़ों को अप्रिशिएट करना चाहिए। ओवरऑल जो स्क्रिप्ट था, ओवरऑल जो स्टोरी थी, कमाल थी, बेहतरीन थी। मैं समझता हूँ कि एक हट के, एक थोड़ा सा नई एक स्टोरी को सामने लेकर आए हैं और उसको पूरी स्टोरी को निभाया भी बहुत अच्छा है। चाहे हम कास्टिंग की बात करें, एक्टिंग की बात करें, चाहे हम उसमें हम आ, उसके प्रोडक्शन और पोस्ट प्रोडक्शन की बात करें, ओवरऑल बहुत अच्छी चीज़ें इस मूवी में हमें देखने को मिली और बहुत लगा है इस फिल्म को देखने के बाद कि वाकई बजट की एलोकेशन को और बजट को मैनेज किया गया है। टाइम मैनेजमेंट इस फिल्म में नहीं हो सकी, बहुत ज़्यादा लंबा अरसा इस फिल्म ने लिया है।
अपने ऑडियंस तक पहुंचने के लिए। वो क्यों लिया है, उसके पीछे बहुत सारी वजूहात थी। पहले कुछ आ, उसके ऊपर बैन के हवाले से कुछ चीज़ें थी, कुछ कोर्ट में मामला चल रहे थे नाम को लेके शायद, या कुछ ऐसी चीज़ें थी जो प्रोडक्शन से रिलेटेड ऐसी थी कि वो रीडू किया जा रहा था एक मूवी को, तो इस वजह से भी कुछ चीज़ें सामने आ रही थी। कुछ फिर कोविड की नज़र हो गया कुछ मामला, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस सारे के बाद एक प्रोडक्शन को अच्छे लेवल पर लेकर आके पेश करना ऑडियंस के सामने एक बहुत बड़ी बात है। इस फिल्म की जो सबसे अच्छी बात जो है वो ये है कि ये आ, जिस कैटेगरी में ये फॉल करती है पंजाबी मूवी, इस तरह की मूवीज़ इंडियन पंजाब में भी नहीं बन रही। इंडियन पंजाब में रुझान अब ज़्यादा बन गया है, पहले रोमांटिक मूवीज़ का था, उसके बाद अब रुझान बन गया कॉमेडी मूवीज़ का। तो कॉमेडीज़ मूवीज़ वहाँ पे ज़्यादा बन रही हैं, तो उसकी वजह से ये जो है ये अलग ही कैटेगरी है जिसमें इंडियन फिल्म तमिल जो है वो बहुत ज़्यादा मूवीज़ इस वक्त मकबूल हो रही हैं, लोग देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। अगर हॉलीवुड के एक्शन मूवी की बात करें, उसके बाद तमिल की बात करें, तो तमिल भी अपना एक ट्रेंड सेट करती हुई जा रही है। लेकिन तमिल मूवीज़ के साथ मसला ये है कि वो एक तो चरबा टाइप की फिल्म्स होती हैं, हालांकि उनकी मूवीज़ को भी आगे बॉलीवुड में कॉपी किया जाता है, और उसके बाद वो एक्शन सीक्वेंस के अलावा वहाँ पर ज़्यादा कोई खेलने का मार्जिन नहीं होता उनमें, स्टोरी इतनी कोई बड़ी नहीं होती, स्क्रिप्ट इतना बड़ा नहीं होता, डायलॉग्स और मुकालमे तो बिल्कुल भी नहीं होते उन मूवीज़ में, सिर्फ एक्शन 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 होता है और उसकी बेस पे वो फिल्म चल रही है। तो उस फिल्म की कैटेगरी के मुकाबले में जब हम the legend of Maula Jatt को रखते हैं तो ये वाकई बहुत बड़ी फिल्म है तमिल फिल्मों से। और मैं समझता हूँ कि जिस तरह की हॉलीवुड की मूवीज़ एक्शन की बन रही हैं तो उसको उस मुकाबले पे रखा जा सकता है। ओटीटी प्लेटफॉर्म पे जिस तरह की मूवीज़ या वेब सीरीज़ बन रही हैं, टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ मैं, प्रोडक्शन ऑफ पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूँ, तो उनको उस मुकाबले में भी रखा जा रहा है। हॉलीवुड की सारी फिल्में बहुत अच्छी नहीं होती, हॉलीवुड की सारी फिल्में बजट गेनिंग नहीं होती, कामयाब नहीं होती, और हॉलीवुड की सारी फिल्में ऐसी नहीं होती कि एक एक्शन देखने वाला भी एक्शन फिल्म देखे और उसको वो पसंद आए। लेकिन ये एक अच्छी कैटेगरी में फॉल कर रही है। अब हम आते हैं इसके Technical Review के ऊपर। जिन चीज़ों का मैं समझता हूँ कि अगर ख्याल रखा जाता तो ये एक बड़ी फिल्म तो है, ये मज़ीद बड़ी फिल्म बन सकती थी। सबसे पहले जो इसमें जो मुझे लगा कि ये कमी इसमें रह गई वो कॉस्ट्यूम्स की। कॉस्ट्यूम्स की इस वजह से रह गई कि जिस एरा को इस फिल्म में दिखाया गया है, पिक्चराइज़ किया गया है, वहाँ पर थोड़ा थोड़ा तो झलक मिलती है कि कॉस्ट्यूम्स को आ, दिखाने की कोशिश की गई है वैसा, लेकिन जहाँ पर लेडीज़ के, ख़वातीन के, वो जो माँ थी मौला की उसकी या माहिरा की ड्रेसिंग बाज़ दफ़ा हमें वो उसमें नज़र आती है कि वो उस एरा को डिफ़ाइन नहीं करती सही तरह से, तो वहाँ पर थोड़ी सी डंडी मारी गई है। अच्छा, ये जो टेक्निकल चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करने लगा हूँ, रिव्यू करने लगा हूँ उनके ऊपर, ये बेहतर की जा सकती थी जिनको इग्नोर किया गया पता नहीं क्यों।
और एक मैं इसलिए ये हक बजानिब हूँ ये डिस्कस करने के लिए क्योंकि ये एक हैवी वेट मूवी थी, हैवी कास्टिंग के साथ मूवी थी, हैवी बजट मूवी थी, जहाँ पर आ, कमी नहीं थी, ना बजट की कमी इनको थी, ना इनको आ, कास्टिंग के हवाले से कोई पॉइंट ऑफ व्यू से कमी थी, ना इनको प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से कमी थी, ना इनको पोस्ट प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से कमी थी। हर चीज़ एक्यूरेट लेके चल सकते थे क्योंकि हर चीज़ इन्होंने टॉप ऑफ the line इन्होंने चुनने की कोशिश की थी। इस फिल्म की सारी ट्रीटमेंट जो पोस्ट प्रोडक्शन की है वो बाहर हुई है पाकिस्तान से, और उसको अच्छे लोगों ने, अच्छी टीम ने उसको वीएफएक्स इसके चाहे आप डिस्कस कर लें, चाहे इसका साउंड इफेक्ट डिस्कस कर लें, चाहे इसका म्यूज़िक डिस्कस कर लें, बहुत ज़बरदस्त था। पोस्ट प्रोडक्शन इस मूवी की बहुत ज़बरदस्त थी। और वहाँ पर भी ज़ाहिर है कि जब आप बाहर के लोगों को हायर करते हैं, कुछ इसमें टर्किश टीम थी, फाइट इंस्ट्रक्टर तक बाहर के से थे, उसके अलावा साउंड इफेक्ट्स के लिए, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ों को इन्होंने बाहर से करवाया, कलर ग्रेडिंग इसकी बाहर हुई। और ये जब आप फिल्म के क्रेडिट्स देखेंगे तो उसमें आपको लगेगा कि पाकिस्तान से ज़्यादा बाहर की सारी टीम शामिल थी। कास्टिंग पाकिस्तान की थी लेकिन बाकी सारी टीम बाहर की थी। तो इससे ये भी तासुर ख़त्म हो जाता है कि कोई बजट की कोई कमी थी, लेकिन उसके बावजूद प्रोडक्शन में मार खा गई ये फिल्म कुछ चीज़ों के हवाले से। वही मैं अब जो आपसे डिस्कस करने लगा हूँ, उसमें जो फर्स्ट चीज़ मैंने आपसे डिस्कस की कॉस्ट्यूम की। तो जब आप इतनी सारी चीज़ों को लेके चल रहे थे, इतनी सारी चीज़ों को लेके अब आगे बढ़ रहे थे, तो कॉस्ट्यूम में कमी क्यों आई, ये मेरी समझ से बालातर है ये मूवी देखने के बाद कि इतनी अच्छी मूवी, इतनी बेहतरीन मूवी और हैवी वेट मूवी के बाद कॉस्ट्यूम पर तवज्जो क्यों नहीं दी गई, ये मुझे समझ में नहीं आया। तो मेरी इस फिल्म फिल्म के जो मेकर्स हैं उनसे ये मैं एक्सपेक्ट भी करूँगा कि नेक्स्ट टाइम वो जब इस तरह की या किसी भी कैटेगरी की मूवी बना रहे होंगे तो उसमें कॉस्ट्यूम्स का ख्याल उस एरा के मुताबिक ज़रूर रखेंगे। दूसरी चीज़ जो इस फिल्म में मुझे ज़्यादा कमी महसूस हुई, ज़्यादा कमी वो ये हुई कि इसमें सेट का ख्याल नहीं रखा गया। सेट का ख्याल इस तरह से नहीं रखा गया कि वही बात फिर दोबारा से कि एक अच्छी हैवी ड्यूटी मूवी, एक हैवी बजट मूवी जहाँ पर आपने एक विलेज का सेट भी बड़ा अच्छा लगा लिया, बहुत सारे और भी सेट लगा लिए, लेकिन जब आप नतों का गांव दिखा रहे हैं, उसका सॉरी हवेली दिखा रहे हैं, तो वहाँ पर आपने वही चीज़ दिखाई जैसे फॉर एग्जांपल आज हम बैठे हैं और आज के एरा में हम जब शाही किला को देखते हैं तो शाही किला देखने से लगता है कि आज से पाँच छः सौ साल पुराना है। तो जब शाही किले को आज पिक्चराइज़ करना होगा, हमने वो दौर दिखाना होगा, तो वो लेविश शाही किला हम दिखाएंगे, या वो हवेली हम लेविश दिखाएंगे, या वो वो जो भी हमारा घर होगा या हवेलियाँ होंगी या सेट होगा वो हमारा उसी हिसाब से होगा। लेकिन वहाँ पर उस फिल्म में साफ पता चल रहा था कि वो पुरानी ही चीज़ें ली गई हैं, उनको रेनोवेट भी नहीं किया गया। तो यहाँ पर सेट के, जब हम सेट की बात करेंगे तो आर्ट डायरेक्शन की हमें कमी नज़र आई है। आर्ट डायरेक्शन नथों के जितने भी फ्रेम्स थे जिसमें उनके सेट दिखाए गए हैं, वहाँ पर आर्ट डायरेक्शन ज़ीरो नज़र आई इस फिल्म में। I don't know, फिर मैं वही कहूँगा कि समझ में नहीं आया कि इतनी हैवी ड्यूटी मूवी जिसने इतना टाइम टेकिंग किया। अच्छा, प्रोडक्शन की बहुत सारी चीज़ों को पोस्ट प्रोडक्शन में कवर किया गया, जैसे वो वी एफ एक्स का और क्रोमा का भी यूज़ किया गया, वो बहुत ज़बरदस्त था। वी एफ एक्स का बहुत ज़्यादा, सी जी आई का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, बहुत ज़बरदस्त था, परफेक्ट था। तो वो वहीं वो चीज़ें जो है ना वो वहाँ पर भी दिखाई जा सकती थी। जब गाँव का मंज़र सारे थे, वो सारे के सारे सेट लगे हुए थे, तो मैं ये समझने से कासिर हूँ कि जो नथों का जितना भी उन्होंने हवेलियाँ और वो सारा कुछ दिखाया, वहाँ पर वो सेट की तरफ क्यों नहीं गए, ओरिजिनल लोकेशन पर गए हैं तो वहाँ पे आर्ट डायरेक्शन क्यों नहीं की गई। अ, अगर मैं लेमैन को अपनी ये बात समझाऊँ जो टेक्निकल चीज़ों को नहीं समझते, तो मैं इस बात से एग्जाम्पल दे के समझाने की कोशिश करूँगा कि जिस तरह से अगर हम मुगलिया दौर की हम मिसाल के तौर पे हम बात करें, तो मुगलिया दौर अगर आज हमने फिल्माना है तो वो मुगलिया दौर का वो जो हवेली है या वो जो किला है या कुछ भी है, वो वैसा ही नज़र आना चाहिए। हालांकि इन्होंने लगाई वहाँ पर मशलें टंगी हुई थी तीनों चारों तरफ, हर तरफ जिस तरफ भी नज़र जाती थी मशलें लगी हुई थी, बाकी और चीज़ें थी, लेकिन दीवारों पे रंगो रोगन बहुत पुराना था। वो लग रहा था कि जिस दौर में ये फिल्म, जिस दौर को दिखाया गया है उससे भी 600 साल पुरानी दीवारें हैं और उससे भी पुरानी वो सारी चीज़ें। तो इस पर कमी रह गई इस चीज़ में। मैं समझता हूँ कि इसको करना चाहिए था ओवरकम। इग्नोर हो गई, पता नहीं ये क्यों चीज़ इग्नोर हो गई। इसमें सारा कसूर ज़ाहिर है कि बिलाल लाशारी साहब का नहीं है, वो बहुत सारी चीज़ों में इंगेज थे। कसूर इसमें आर्ट डायरेक्शन का है, आर्ट डायरेक्टर का है, और कसूर इसमें जो है वो असिस्टेंट डायरेक्टर का है कि वो इन चीज़ों को देख सकता था और ये पॉइंट आउट कर सकता था इन चीज़ों को। एक और चीज़ जो प्रोडक्शन में मुझे कमी लगी, इतनी ज़ाहिर है कि बड़ी फिल्म थी तो इसमें हैवी ड्यूटी बड़े कैमरास, बड़े लेंसेज यूज़ किए गए, लेकिन उसके बावजूद जो कमी मुझे लगी इस फिल्म में वो थी सेनेटो सिनेमाटोग्राफी में फोकसिंग की कमी इसमें लगी। आपने बहुत अच्छी ग्रेड की, colour grading, colour toning A one थी, आपने ज़ाहिर के बाहर से करवाई थी, और जो नेचुरल जो ग्रेन्स आते हैं फिल्म के ट्रीटमेंट के ऊपर वो आपने ऐड किए, आपने फिल्म की जो ग्रेडिंग की वो भी उस लेवल की की, लेकिन फोकस का इशू रहा पूरी फिल्म में। और फोकस के अलावा ब्लरिंग का इशू मुझे नज़र आया, बार बार नज़र आया, जहाँ पर मैं समझता हूँ कि वहाँ पे कमी ये रह गई कि जो शॉट्स फास्ट ट्रैक के थे या तेज़ दिखाने थे और जो शॉट्स हाई स्पीड के थे उनको हाई स्पीड शूट नहीं किया गया।
एक कैमरा जब मूव कर रहा है, एक्शन सीन्स में भी मूव कर रहा है, या एक कैमरा जब आ, वो टॉप एंगल्स को दिखा रहा है, ड्रोन शॉट्स दिखाए जा रहे हैं या टॉप एंगल के शॉट्स दिखाए जा रहे हैं, वहाँ पर वो ब्लर, स्पीड में ब्लर था। वो ज़्यादातर तो वैसे तभी आता है कि जब आप इस तरह के शॉट्स ले रहे हो और आप अच्छे लेवल पे उसको हाई स्पीड शूट ना करें तो तब आता है। लेकिन पता नहीं यहाँ पे क्यों इस तरह की चीज़ें हो गई। और उसको मैं समझता हूँ कि जब इतनी अच्छी टीम हायर की हुई थी तो पोस्ट प्रोडक्शन में ये चीज़ कवर हो सकती थी। ज़ाहिर है कि फिल्म मेकर्स ने बार बार, वीएफएक्स वालों ने बार बार, पोस्ट प्रोडक्शन करने वालों ने बार बार इस मूवी को बड़ी स्क्रीन्स पर देखा होगा, स्क्रीनिंग की होगी, लेकिन फिर भी प्रीव्यूज़ किए होंगे, लेकिन फिर भी ये क्यों चीज़ रह गई। फोकसिंग का इशू, ब्लरिंग का इशू, और जहाँ पर फास्ट शॉट्स हैं, चाहे वो एरियल हों, टॉप शॉट्स हों, जहाँ पर फास्ट मूविंग है, वहाँ पर ना आंखों को ज़रा वो एक अजीब फील आ रही थी, वो ब्लरी फील आ रही थी, और वो अजीब वो था जिसको वो अगर हाई स्पीड पे शूट करके करते तो वो कवर अप कर सकते थे। तो ये एक चीज़ रह गई इसमें। डायलॉग्स बहुत अच्छे थे, मुकालमे इसके बहुत अच्छे थे। इतने अच्छे मुकालमे होने के बावजूद मुझे फ़ील हुआ, क्योंकि राइटिंग में क्रेडिट्स जो हैं वो नासिर अदीब साहब के हैं और बिलाल लाशारी साहब के हैं। नासिर अदीब साहब नो डाउट बहुत अच्छे मुकालमा निगार हैं, बहुत अच्छे मुकालमे लिखते हैं। पाकिस्तान में आला पाए के जो मुकालमा निगार हैं उनमें उनका शुमार होता है। और फिल्म की जो स्टोरी से ज़्यादा उनकी जो वो जान डालते हैं वो मुकालमों में डालते हैं। लेकिन उसके बावजूद नासिर अदीब साहब से ये कैसे चूक गई ये चीज़, और बिलाल लाशारी से कैसे चूक गई ये चीज़ कि वो अच्छी खासी पंजाबी का यूज़ करते हुए वहाँ पर उर्दू को क्यों इतना ऐड कर गए। वो बहुत जगह पे लगा कि शायद डबिंग करते हुए वो उर्दू के वर्ड्स ऐड हो गए हैं, मतलब जैसे जद तक को जब तक कह दिया, या और इस तरह के जो पंजाबी के एग्जैक्ट वर्ड्स होते हैं वहाँ पर वाओ दाल या इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उनका ख्याल नहीं रखा गया, या लफ्ज़ ही वहाँ पर वो उर्दू का बोल दिया गया। तो एक पंजाबी फिल्म में उर्दू ऐड करना ये मुझे समझ में नहीं आया। आ, अगर तो ये होती डिमांड होती ना उस करैक्टर की तो फिर तो समझ आती थी, लेकिन वो एक एरा के करैक्टर्स जो सारे ही पंजाबी बोलने वाले हैं और पंजाबी मूवी है, वहाँ पे उर्दू की आमेजिश जो हुई है वो मुझे समझ में नहीं आई कि वो क्यों रह गई। या अगर डायलॉग्स में या स्क्रिप्ट में थी तो फिर डबिंग करते हुए वो शायद आ, वो चीज़ें ऐड हो गई, लेकिन वो नहीं होनी चाहिए थी ऐड, वो ही हैं। तो ये फिर बार बार ज़ाहिर है कि इतने बड़ी मूवी थी और बिलाल लाशारी तो इन चीज़ों को बड़ा ख्याल करते हैं। उनकी फिल्म पहले भी पहले भी जो फिल्में उनकी देखी हैं या ये भी फिल्म देखकर मुझे ये नहीं समझ आया कि ये कैसे चीज़ रह गई कि वो इस चीज़ को मिस कर गए या इग्नोर कर गया। तो वो उर्दू जो पंजाबी थी, उर्दू वाली जो पंजाबी थी, वो अगर कवर अप हो जाती तो मैं समझता हूँ कि ये टेक्निकली बहुत अच्छा होता और ये फिल्म में और जान डलती उससे।
मकालमे ठेठ पंजाबी में थे और मकालमे बहुत अच्छे थे इसके, और अच्छी पंजाबी में थे, जो एक गुड इनफ पंजाबी है उसमें थे। लेकिन फिर भी क्यों वहाँ पर उर्दू के वर्ड साथ साथ ऐड हुए? ये अच्छा, ये हर जगह पे नहीं था। या तो होता ना कि एक करैक्टर है, ख़ास करैक्टर है, वो पंजाबी बोलते बोलते उर्दू यूज़ कर रहा है, ऐसा नहीं था। फिल्म की पंजाबी, फिल्म की स्क्रिप्टिंग, उसके ऊपर ग्रिप बहुत अच्छी थी, स्क्रिप्टिंग के ऊपर ग्रिप बहुत अच्छी थी, एक्टर्स की भी अच्छी थी, लेकिन ये गलती कहीं कहीं नज़र आई है जो इग्नोर नहीं की जा सकती थी, और बार बार आई है ये गलती, वो इग्नोर नहीं की जा सकती थी, वो हुई है। वो मैं समझता हूँ कि देखें, हम ना the legend of Maula Jatt से बहुत एक्सपेक्टेशंस रख रहे थे टेक्निकली भी, और ये भी बहुत अच्छी चीज़ है कि उन एक्सपेक्टेशंस को ओवरकम किया, वो आ, हमारी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छी मूवी बन के सामने आई है। लेकिन ये चीज़ें अगर कवर अप हो जाती, इग्नोर ना की जाती, तो ये और बड़ी फिल्म सामने आती बन के। अभी भी बड़ी फिल्म है, लेकिन इन टेक्निकल जो पॉइंट्स हैं इनको ज़रूर मैं समझता हूँ कि इन पर नज़र रखनी चाहिए थी। और अगर ये डबिंग पॉइंट से हुआ है तो फिर मैं कहूँगा कि ज़ाहिर के स्क्रिप्ट का एक फ़ेज़ ख़त्म हो जाता है, या उसके बाद जब डबिंग पे आती है तो अगर वहाँ पर भी ये जाके ये मिस्टेक हुई है तो ये नहीं होनी चाहिए थी। असिस्टेंट डायरेक्टर को यहाँ पे ये चीज़ इसका ख्याल रखना चाहिए था। या जो ऑडियो, ज़ाहिर कि अगर ऑडियो अगर बाहर भी हुई है, पाकिस्तान से बाहर हुई है ये ऑडियो, क्योंकि मैंने एक पाकिस्तान की एक पहले भी एक मूवी थी, खैर उसका तो इसके साथ कोई मुकाबला ही नहीं है ना, उसका नाम यहाँ पे लेना बनता है, उसकी जो डबिंग थी सारी वो सारी इंडिया में हुई थी। तो जब एक स्क्रिप्ट ही इंडिया चला गया और वहाँ से डबिंग उसकी हुई, तो वहाँ पर उर्दू बोलते बोलते उस उर्दू में हिंदी के वर्ड्स थे, हालांकि एक पाकिस्तानी मूवी थी। तो वो यहाँ पर चीज़ के पंजाबी बोलते बोलते उर्दू के वर्ड्स आना, ये हैरत का बायस है। ये इतनी बड़े फिल्म में नहीं होनी चाहिए थी ये चीज़। और आखिरी जो चीज़ जो Technical Review में मैं समझता हूँ कि मिस हो गई, इग्नोर हो गई, जो नहीं होनी चाहिए थी, उस पर मैं समझता हूँ कि अगली फिल्म्स में जब बिलाल लाशारी साहब करें तो इसके ऊपर ज़्यादा गौर करें। देखें, बिलाल लाशारी साहब ने इस फिल्म की जितनी भी पोस्ट प्रोडक्शन की टीम थी वो बाहर से हायर की, एक्टिंग में उन्होंने टॉप लीडिंग एक्टर्स को पाकिस्तान के जो हैं वो हायर किया और एक लीडिंग कास्ट को लेके चले। मतलब हम अगर बात करें कि कास्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, और अगर हम बात करें पोस्ट प्रोडक्शन की जो पूरी टीम थी बहुत परफेक्ट थी, ज़बरदस्त थी। मार कहाँ पे खा गई ये फिल्म? एक्स्ट्राज में। इस फिल्म के एक्स्ट्राज जो थे वो जो रवायती पाकिस्तान में फिल्में बनने वाली हैं ना, जिसमें एक रवायती किस्म के एक्स्ट्राज होते हैं, जो एक ही किस्म की बॉडी लैंग्वेज होती है, एक ही किस्म का जेस्चर होता है और एक ही किस्म की डायलॉग डिलीवरी होती है, वही यहाँ पे नज़र आई।
शायद लशारी साहब ने एक्स्ट्रा से इस फिल्म में काम लेते हुए शायद इतनी डीप डेप्थ में ना गए हों या इन चीज़ों का ना किया गया हो, ऐसी चीज़ें बंदा शायद छोड़ देता है, बाकी टीम पे भी छोड़ देता है, लेकिन नहीं छोड़नी चाहिए थी। एक इतनी बड़ी मूवी में ये वाली मिस्टेक कि एक्स्ट्रास, मुझे बार बार इस फिल्म में देखते हुए एक्स्ट्रास की जेस्चर्स, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी डायलॉग डिलीवरी वही लगी, वो जो रवायती और वो जो लो बजट की मूवीज़ में ये होता है सारा, तो वो नहीं होना चाहिए था। उनके डायलॉग डिलीवरी बहुत ही वो थी जैसे एक बी कैटेगरी की मूवी बन रही है। उनकी जेस्चर्स और बॉडी लैंग्वेज यही थी जहाँ पे क्राउड में वो एक्स्ट्राज हैं, कुछ डायलॉग्स बोल रहे हैं, तो वो उन पे मेहनत नहीं की गई। हालांकि उनको रीटेक करवाया जा सकता था, उनको समझाया जा सकता था, एक्स्ट्रा स्पेस फिल्म में मेहनत नहीं की गई। अच्छा, ये सारी चीज़ें जो टेक्निकल रिव्यूज़ में मैंने आपसे पाँच छः शेयर की हैं, वो बजट से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि बजट ऑलरेडी बहुत लगा है, ऑलरेडी इसकी पोस्ट प्रोडक्शन पर बहुत काम हुआ, लेकिन प्रोडक्शन में इन चीज़ों के ऊपर तवज्जो ना दे के आ, आ, मेरे जैसे मैं जैसे फिल्म देखने गया तो मैं बिलीव मी मैं इस फिल्म को 10 बाय 10 नंबर देता अगर ये वाली चीज़ें भी कवर अप कर ली जाती। इनका ना बजट के साथ कोई ताल्लुक है, इनका ना ही इस चीज़ के साथ ताल्लुक है कि शायद ये इग्नोरेबल थी, इग्नोर हो सकती थी। मैं समझता हूँ कि फिल्म के कैनवस से अगर देखा जाए तो ये चीज़ें कम से कम इग्नोर नहीं करनी चाहिए थी। बाकी ओवरऑल बहुत अच्छी फिल्म थी और मैं समझता हूँ कि ये वाकई, पहले भी मैंने कहा था, फिर मैं कहूँगा ये ट्रेंड सेटर मूवी है, ट्रेंड सेट करेगी और ये जितना बजट कमाएगी ये मूवी, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान में वो भी एक ट्रेंड सेट होगा। हैवी ड्यूटी इसकी मार्केटिंग, एडवर्टाइजिंग और उसके बाद लोगों का रश कम नहीं पड़ रहा अब तक। अब तक जब तक ये मैं रिव्यूज़ बना रहा हूँ लोगों का रश बढ़ता जा रहा है। और मैं समझता हूँ कि ये टेक्निकल रिव्यू जो मैंने पेश किया है, इससे ना सिर्फ ये फिल्म, शायद उन तक तो मेरी बात पहुँचे भी ना, लेकिन और भी जो फिल्म मेकर्स हैं, मैं समझता हूँ कि इन चीज़ों का ख्याल ज़रूर रखें जिसका ना कोई बजट से ताल्लुक है, ना ये लैम एक्सक्यूज़ लिया जा सकता है कि यार बजट कम था। मैं दूसरी मूवीज़ की बात कर रहा हूँ। तो टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से टेक्निकली चीज़ जो फिल्म की प्रोडक्शन है, उसकी मेकिंग है, उसको ज़रूर एक एक पॉइंट पे नज़र रखनी चाहिए। All the best for the the Legend of Maula Jatt team, all the best for the cinema industry, all the best for the film industry of Pakistan, all the best for the audience जो अच्छी फिल्म पाकिस्तान में देखना चाह रहे थे, एक अरसे से वेट कर रहे थे और उनको एक अच्छी फिल्म देखने को मिली। बहुत बहुत शुक्रिया।